कि मुझे अपनी हजूरी से तो अपने आत्मा से कभी अलग मत करना कि दौद की स्टेटमेंट है परकार की ब्यूटिफुल जिंदगी है पर उनके पास सकून नहीं है पर आपके पास सकून है जब वो तेरे अंदर तू उसके अंदर है कोई भी पहाड तेरे सामने खड़ा नहीं रह पाएगा कितना भी पड़ाते ताकतवर क्या नहीं हो तेरे वचन से मैं अलग होकर तेरी हजूरी से मैं अलग होकर मैं जी नहीं पाऊंगा एक दौद की स्टेटमेंट है बाइबल मैंने का खुश आपको रहने शतान को नहीं श जी वरश्य करने से परमेश्र के नाम को क्या मिलता है और मिलता है die दो बाते तरे जीवर में होगी पहली जो येश्व मसी ने जरूशलम में आके की, सबसे पहले दो काम, जब वो गदी के बच्चे को उपर सवार होके जरूशलम में आया, उसने दो बड़े काम किये, सबसे पहले उसने हैकल को साफ किया, क्लीन किया, उसके बाद दूसरा काम येश्व मसी ने किया, वाय होई बमार के नाम से आपी जिन्दगी क्लीन होगी साफ होगी तो जितने रोगी आएं वह आज चंगे होके जाएंगे खुदावंद के नाम से तेरा आत्मा हमारे लिए सब कुछ है वो कहेगा तेरी आत्मा भी मेरे लिए सब कुछ है जब जब दौद ने कहा सुनो जब दौद ने कहा पिता तेरा आत्मा मेरे लिए जरूरी है, वो सेम चीज आपके लिए, येश्व मसी कहता तेरा आत्मा भी मेरे लिए बहुत जरूरी है, तुम्हें परमेशर कोई तेरा आत्मा चाहिए स्वर्ग में रखने के लिए, क्या कि प्रित्वी पर भी तेरा आत्मा महिमा करे, तो मर तो वो भी दुनिया में आपकी इज़्जत को उचा करेगा। मैंने का जो कुछ मुठी पर खोने से रब मिल जाये तो खोने के लिए हम त्यार हैं। तो यह भी बाद याद रखना कि जो मुठी पर आपके खिलाफ हैं। वो मुठी पर एक मुठी नहीं, चार मुठ्णी गुणा चार गुणा एक गुणा नहीं। चार गुणा एक दिन आपके साथ चर्च में वर्षिप करती होंगे। कोई पैदा ही महीं हुआ जो आपको डौन कर सके जब परमेशर आपको ऊचा करेगा।